और दोस्तों मैं अमन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने youtube channel में। और दोस्तों यहां पर आज हम बात कर रहे हैं RVNL की, और RVNL के लेकर के हमें एक बहुत बड़ी न्यूज़ यहां पर देखने को मिल रही है, जो कि शायद से आपने गैस कर भी लिया होगा। और वहीं दोस्तों आप देखेंगे तो स्टॉक की जो परफॉर्मेंस अभी तक ऑल टाइम्स रही है वो रही है 73% का रिटर्न आपको यहाँ पर देखने को मिला है। और कोविड के बाद से अगर आप इसको काउंट करेंगे तो ये रिटर्न आपका कई गुना ऊपर देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं 125% से ज़्यादा का रिटर्न इस स्टॉक ने दिया है, जो कि अप्रॉक्सीमेट यहाँ पर आपका 168% का रिटर्न आज की डेट में बनता हुआ नजर आ रहा है। तो जिन्होंने भी इस स्टॉक में 10 रुपए के लेवल से निवेश कर रखा है उनके लिए तो ये स्टॉक बहुत ही अच्छे लेवल पर आज की डेट में दिखाई दे रहा होगा, जो कि आप देख सकते हैं 34 रुपए पर इस समय चल रहा है। फिलहाल अभी अगर आप देखेंगे तो अपने 52 वीक हाई से थोड़ा नीचे काफ़ी ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, जो कि इसने 44 रुपए का बनाया है। तो ये स्टॉक वापस से अब इस लेवल की तरफ जाने वाला है, और क्यों तो वो आपको अभी वीडियो में पता लग जाएगा। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे दोस्तों रेल विकास निगम का या Q3 का रिजल्ट आ चुका है और इस रिजल्ट में आपको बहुत कुछ खास देखने को मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो रिजल्ट है काफ़ी अच्छा रहने वाला है, जिसके लिए हम अभी देखने वाले हैं। वैसे मैंने भी अगर बात करें तो पूरी तरीके से अभी इसको नहीं देखा है, जो कि आपके सामने ही देखने वाला हूं। और क्या कंपनी ने यहाँ पर हमें डिविडेंड भी दिया है ये भी आपको पता लग जाएगा। तो वीडियो में दोस्तों बने रहिएगा। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट क्लोज होने के बाद ये रिजल्ट हमें देखने को मिला है। चार बजकर पाँच मिनट पर ये रिजल्ट आया है, जो कि बोर्ड मीटिंग स्टार्ट आप देख सकते हैं दोपहर के वक्त ही हुई है। और यहाँ पर आप नीचे की तरफ जाएंगे आपको ये रिजल्ट मिल जाएगा। और अगर आपको भी रिजल्ट डाउनलोड करना है तो आप हमारा telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको ये रिजल्ट मिल जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे फाइनेंशियल इनके सारे के सारे क्वार्टर्स के रिजल्ट, जो कि 2020 और 2021 का सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट, उसके बाद आपको दिखेगा दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट। और दिसंबर क्वार्टर के अंदर अगर आप देखेंगे तो इस बार जो इनकी इनकम है, जो उनका quarter on quarter year on year दोनों ही तरह से आपको बढ़ती हुई नजर आई है, जो कि एक पॉजिटिव साइन हमें साफ तौर पे दिखाई देता है। अब अगर एक्सपेंस की बात करें तो जाहिर सी बात है जब रेवेन्यू बढ़ा है तो एक्सपेंस भी बढ़ेगा, लेकिन हमें देखना है मेनली प्रॉफिट कितना आया है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, अगर ईयर ऑन ईयर कंपेयर करेंगे तो आपको प्रॉफिट इंक्रीज होता हुआ नजर आएगा, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर करेंगे तो उसमें काफ़ी ज़्यादा उछाल हमें देखने को मिला है। और ये सारे नंबर्स आपको यहाँ पर दिख जाएगा, करोड़्स में है, जो कि आप कंफ्यूज ना हो, करोड़्स में ये सारे नंबर्स हैं। और यहाँ पर आप अगर देखेंगे टोटल कंपनी ने नेट प्रॉफिट इस बार जो कमाया है दो सौ इक्यासी करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हमें देखने को मिला है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर काफ़ी ज़्यादा इसमें अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिली है। लेकिन अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो बहुत बड़ा अंतर नहीं देखने को मिला है, मात्र आप मान के चल सकते हैं एक करोड़ ही इंक्रीज हुआ है, जो कि अप्रोक्सीमेट तीन चार परसेंट का ही आपको इजाफा यहाँ पर देखने को मिला है। लेकिन मेनली यहाँ पर बात हो रही है, अगर हम देखें तो कंपनी ने हमें एक अच्छा रिजल्ट पेश करके दिखाया है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा ये रिजल्ट हमारे हिसाब से भी है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखते हैं, अगर आप ईपीएस की बात करें तो ईपीएस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस क्वार्टर में इंक्रीज हुआ है लास्ट क्वार्टर के मुकाबले। लेकिन अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो सेम आपको देखने को मिला है, क्योंकि मात्र उसमें एक करोड़ का ही इजाफा हुआ है। तो यहाँ पर बहुत बड़ा इंक्रीज नहीं देखने को मिलेगा आपको ईपीएस के अंदर। तो अगर आप बात करें, आप इस स्टॉक को अगर आप लेते हैं या आपने पहले से बाय कर रखा है तो आपको फ्यूचर में किस तरह की ग्रोथ दे सकता है ये कंपनी आपको बता रही है। और अगर वहीं आप इसको कंपेयर करेंगे नाइन मंथ्स के डाटा के हिसाब से तो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं इस बार जो 2021 की परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिली है 2020 के मुकाबले। रेवेन्यू वाइज भी और प्रॉफिट वाइज भी आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अंतर हमें देखने को मिल जाता है, जो कि हमारे लिए काफ़ी पॉजिटिव साइन भी है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या कंपनी ने डिविडेंड भी आपको दिया है, तो दोस्तों इस बार आपको यहाँ पर कोई डिविडेंड देखने को नहीं मिला है। और ये चीज़ आपको शायद पहले से भी गैस करना चाहिए, क्योंकि कंपनी पहले से ही बता देती है हम इस बार रिजल्ट में डिविडेंड दे रहे हैं या फिर नहीं दे रहे हैं। तो यहाँ पर कंपनी ने ऐसा कोई अनाउंसमेंट नहीं किया था और हमें यहाँ पर डिविडेंड नहीं देखने को मिला है। तो दोस्तों अब आपको ये वीडियो कैसा लगा और क्या आप भी आरवीएनएल में निवेशित हैं या आप करने का प्लान कर रहे हैं, तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा प्राइस किस लेवल पे आप इसमें इन्वेस्टेड हैं। और वहीं दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।